Welcome back to my YouTube channel worldliterature. आज जो टॉपिक हम लोग डिस्कस करने वाले हैं वो है bravely fought the queen by Mahesh Dattani. इनका जो प्ले है आज हम इसको डिस्कस करेंगे। साथ ही साथ ये जो प्ले है 1991 में सबसे पहले जो है वो परफॉर्म किया गया। उसके बाद इसकी जो सेटिंग है वो 1980 से 1990 के दरमियान रखी गई है और ये बेंगलोर की इसकी सेटिंग है। ओके, ये हो गया इसका इंट्रोडक्शन। उसके बाद अगर हम लोग bravely fought the queen की बात करें तो ये जो प्ले है थ्री एक्ट्स में डिवाइड है और हर एक्ट को एक अलग नाम दिया गया है। जो फर्स्ट एक्ट है उसको द वुमेन कहा गया है, सेकंड जो है द मैन कहा गया है और जो थर्ड है फ्री टू ऑल। पहले में हम लोग वुमेन को डिस्कस करेंगे, उसके बाद सेकंड में मैन को डिस्कस करेंगे और जो थर्ड है उसमें इन दोनों का कॉन्फ्लिक्ट दिखाया गया है मैन और वुमेन का। तो ये इसके आगे हमारे पास तीनों एक्ट्स हमारे जो प्ले के हैं। उसके बाद अगर हम लोग अपने प्ले के आए टाइटल की तरफ तो इसका जो टाइटल है वो कहाँ से लिया गया है? पोइम थी खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, इससे जो लिया गया है ये टाइटल इस प्ले का। अब इसमें जो झांसी वाली रानी थी उन्होंने जो है वो 1857 में ब्रिटिशर्स के अगेंस्ट जो है वो आवाज़ उठाई थी, उनके अगेंस्ट लड़ी थी और एज अ क्वीन उनको माना जाता है, तो ब्रेव क्वीन उनको कहा जाता है। तो इसी वजह से इस टाइटल को भी bravely fought the queen को वहाँ यहीं से लिया गया है, यहीं से इस टाइटल का भी आइडिया जो है वो लिया गया है। ये हो गया। उसके बाद इसमें जो इसका थर्ड पार्ट है फ्री टू ऑल, वो हमें यही सजेस्ट करता है और वो सिंबॉलिक भी किस चीज़ से है कि जो क्वीन, जो इसमें वुमेन शो करवाई गई हैं, जो दिखाई गई हैं characters, वो characters वो सब बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग वुमेन हैं और उन्होंने अपने राइट्स के लिए आवाज़ उठाई और एज अ ब्रेव क्वीन जो है वो हमारे सामने आती हैं। अब इस क्वेश्चन में, अब इस प्ले के अंदर हमारे पास सबसे पहले तो दो क्वेश्चन आते हैं, वो क्या है कि डोमेस्टिक ट्रेजेडी है कैसे ये प्ले, जिस प्ले को हम लोग डिस्कस करने वाले हैं, साथ ही साथ इसमें जेंडर डिस्क्रिमिनेशन कैसे दिखाया गया है। तो इन दोनों क्वेश्चन को हम लोग इस प्ले में सॉल्व भी करेंगे और उनका आंसर जो है वो हमें एंड पे जो है वो क्लियर हो जाएगा। आते हैं अपने characters की तरफ। Bravely fought the queen की जो characters हैं उनमें बा जो है वो मेन करेक्टर है, उसके दो बेटे हैं जितन एंड नितिन, और साथ ही साथ जितन की जो शादी है वो डॉली से हुई है और नितिन की जो शादी है वो अलका से हुई है। अब जितन और डॉली की एक अबनॉर्मल डॉटर है जिसका नाम है दक्षा, 14 इयर्स ओल्ड। श्रीधर जो है जितिन और नितिन के जो ऑफिस है वहाँ काम करता है, उसकी वाइफ है ललिता। प्रफुल्ल जो है डोली और अलका का स्टेप ब्रदर है और सुधीर भी जो काम है वहाँ पे करता है इनके ऑफिस में। ये हो गया हमारे पास त्रिवेदी फैमिली जो जिसको हम लोग आज डिस्कस करने वाले हैं। अब स्टोरी स्टार्ट कैसे होती है, बा का करेक्टर सबसे पहले आ जाता है। बा जो है उन्होंने अपनी लाइफ में, यानी कि जो उनकी अर्ली लाइफ थी, अब तो वो विडो हैं, बट अपनी अर्ली लाइफ में उन्होंने अपने हस्बैंड की तरफ से ऑपरेशन को, जो ऑपरेशन देखी, हार्डशिप्स को फेस किया, उनके हस्बैंड उनको मारते थे और साथ ही साथ उनके जो बेटे थे उनके साथ अपनी यानी कि जितिन और नितिन के साथ भी इल ट्रीटमेंट जो है वो करते थे। इस बात के साथ ये जो पास्ट में हुआ और जो अब वो प्रेजेंट टाइम में विडो हैं, इस वजह से वो उस कॉन्फ्लिक्ट से कभी निकल ही नहीं सकी कि पास्ट क्या है, प्रेजेंट क्या है, बिकॉज उनके हस्बैंड ने उनको इतना मेंटली टॉर्चर किया, इतना मारा, इतना उनको ऑप्रेस्ड रखा थ्रू आउट लाइफ। अब जो है वो बा जो है वो नितिन और जितिन के साथ रहती हैं और एक ओल्ड लेडी हैं और बेड रिडन है। उसके बाद बा के बारे में बात की जाए तो बा नितिन के ज़्यादा क्लोज़ हैं, जितिन में उन्हें अपना हस्बैंड नज़र आता है, जैसे उनका हस्बैंड बहुत स्ट्रिक्ट था और जो ऑपरेसर था, साथ ही साथ काफ़ी स्ट्रिक्ट रूल मैन था, इसी तरह जितिन भी है, इसीलिए बा जो है वो नितिन के ज़्यादा क्लोज़ हैं। अब बात करते हैं जितिन और नितिन की। अब इन दोनों का जो है वो एक, ये को वर्कर्स हैं, को ओनर्स हैं एडवर्टाइजिंग कंपनी के। अब इनके अंडर कौन-कौन काम कर रहा है, इनके अंदर श्रीधर और ललिता काम करते हैं, सुधीर काम करता है। और अब होता क्या है, जितिन और नितिन एक कम-, एडवर्टाइजिंग कंपनी चला रहे हैं। अब डोली जो है वो स्टोरी स्टार्ट कैसे होती है, डोली जो है वो इन्होंने किसी पार्टी को ज्वाइन करना होता है तो उसके लिए तैयार हो रही होती है और डोर पे बेल होती है, बेल होती है तो ललिता आती है इनके घर और ललिता के पास एक एडवर्टाइजिंग प्रोडक्ट होती है जो कि होती है रीवा टी। अब रीवा टी ललिता जो डोली को बताती है कि जो रीवा टी है ये स्पेशली नाइट वेयर बनाती है वुमन के लिए, तो अब इसको एडवर्टाइज कैसे करना है ये सब लोग सोच रहे हैं। नितिन, जितिन, श्रीधर और ललिता, इनका माइंडसेट ये होता है कि हमें ऐसे इसको एडवर्टाइज करवाना चाहिए कि जैसे मेल्स भी इसको ख़रीदें। तो अब यहाँ से हमें क्या दिस-, अ, मिलता है कि मेल डिसाइड करेंगे कि वुमन क्या पहनेंगे, तो हमें इसको एडवर्टाइज इस वे में करना है। तो यहाँ पे मेल डोमिनेशन, डोमिनेंस जो है वो नज़र आती है। देन क्या होता है, अलका और डोली इन दोनों का आपस में कॉन्फ्लिक्ट चलता है, मीन्स कि ये भी एक दूसरे को ब्लेम करती रहती हैं अपनी लाइफ के लिए, इनकी जो लाइफ की हार्डशिप्स हैं उनके लिए। डोली और अलका का जो ब्रदर है, स्टेप ब्रदर प्रफुल्ल, वो इनकी शादी जो है वो इस घर में तो करवा देता है त्रिवेदी हाउस में, बट ये होमोसेक्सुअल होता है और अपनी होमोसेक्सुअलिटी को कंटिन्यू रखने के लिए ये इस घर में शादी करवाता है ताकि वो जो अपना रिलेशनशिप है नितिन के साथ वो इजीली जो है वो आगे चला सके और इसका इस घर में आना जाना है वो और आसान हो जाए। इस वजह से प्रफुल्ल अपनी दोनों सिस्टर्स की शादी इस घर में नितिन और जितिन से करवा देता है। अब आती है बात इनकी डॉटर जितिन और डोली की जो डॉटर है दक्षा, वो अब नॉर्मल क्यों है? जितिन और डोली की डॉटर अब नॉर्मल इस वजह से है कि डोली को उसके हस्बैंड ने ड्यूरिंग प्रेगनेंसी जो है वो बहुत ज़्यादा मारा था और उसकी वजह से इसकी जो बेटी जब उसकी बर्थ हुई तो वो अब नॉर्मल थी और उसको मारा इस वजह से कि बा ने अपने बेटे जितिन को उकसाया था, उसको मारने पे उसको कहा कि उसके अगेंस्ट उसने बातें की और देन जितिन ने अपनी वाइफ को बहुत ज़्यादा मारा ड्यूरिंग हर प्रेगनेंसी। इस वजह से दक्षा जो है वो हमें वो अब नॉर्मल पैदा होती है। तो यहाँ पे भी हमें मेल डोमिनेंस नज़र आती है इसमें। देन क्या होता है, अब बा जो है वो बेड रिडन है, अगर उसने कोई भी अपना काम कहना होता है तो वो उसके बेड के पास एक रिंग रखी होती है जिसको वो बजाती है और वो रिंग को बार बार बजाती रहती है, बार बार बजाती रहती है। इससे क्या शो होता है कि वो अपनी सुपीरियरिटी शो करवाती है और साथ ही साथ अपनी जो उसकी इन लॉज हैं, उनको डॉटर इन लॉ है, उनको अगेन एंड अगेन जो है वो परेशान करना चाहती है, इस वजह से उसको बजाती रहती है। दक्षा एक स्पेशल स्कूल में एजुकेशन हासिल करती है जहाँ पे अब नॉर्मल जो किड्स हैं वो अपनी एजुकेशन हासिल करते हैं वहाँ पे। उसके बाद जितिन को एंड पे रियलाइज़ होता है कि उसकी वजह से जो उसकी बेटी दक्षा है वो अब नॉर्मल पैदा हुई है। बा को भी ये रियलाइज़ होता है कि उसने ही जितिन को अपनी वाइफ को जो है वो मारने का कहा था और उसकी वजह से ही ये सब कुछ जो है बा अपनी सारी जायदाद जो है वो दक्षा के नाम कर देती है। दक्षा जो है वो सबकी फेवरेट होती है क्योंकि एक ही किड होता है। अलका जो होती है वो चाइल्डलेस होती है। चाइल्डलेस इस वजह से होती है क्योंकि इसका और इसके हस्बैंड नितिन का रिलेशनशिप बहुत कॉम्प्लेक्स होता है और नितिन होमोसेक्सुअल होता है प्रफुल्ल के साथ, इस वजह से। अब इन दोनों का जो है आपस में होमोसेक्सुअल रिलेशन की वजह से अलका और नितिन जो है वो कभी पेरेंट्स नहीं बन पाते। उसके बाद जितिन जो है वो हमेशा अपने ब्रदर नितिन को कहता रहता है कि तुम जो है अपनी वाइफ को छोड़ दो क्योंकि वो चाइल्डलेस है, ना ही वो तुम्हें, क्योंकि वो बेबी को पैदा नहीं कर सकती। अब नितिन जो है वो ऐसा नहीं करता बिकॉज उसको पता है कि उसका जो रिलेशनशिप है वो अलका की वजह से काफ़ी इजी हो गया है प्रफुल्ल के साथ, जो कि होमोसेक्सुअल इनका रिलेशन है। उसके बाद हमें एक ललिता और श्रीधर का करेक्टर नज़र आता है इस स्टोरी में। ललिता जो है वो अम, हर जगह जाती है, एक बिजनेस वुमन है, उसको इंडिपेंडेंस है, फ्रीडम है उसके पास, लेकिन उसके हस्बैंड के बाद उसके लिए टाइम नहीं होता, जिसकी वजह से वो लोनलीनेस का जो है वो शिकार रहती है। अलका जो कि अपने हस्बैंड के साथ सेटिस्फाइड नहीं है, ना ही उनका एक सेक्सुअल रिलेशनशिप था, इसकी वजह से वो हमेशा वो इस ट्रॉमा को ख़त्म करने के लिए वाइन ड्रिंक करती है और उसी में वो हमेशा नशे में रहती है अलका।
उसके बाद डॉली जो है अपनी सेक्सुअल नीड्स को पूरा करती है। सेक्सुअल नीड्स को कैसे पूरा करती है, वो एक इमेजिनरी जो करेक्टर है वो अपने माइंड में बना लेती है, कन्हैया, उसको इमेजिन करके जो उसकी जो सेक्सुअल सेटिस्फेक्शन है वो उसको कंप्लीट करती है। अलका और डोली का जो है वो आपस में रिलेशनशिप एंड पे जाके स्टोरी में एक दूसरे से अच्छा हो जाता है। फिर ये एक दूसरे डोली इसको बताती है कि वो अपनी सेक्सुअल नीड्स को एक इमेजिनरी करेक्टर है कन्हैया, उसके थ्रू जो है वो फुलफिल करती है। उसके बाद जो इसमें ललिता है वो जिस एक एज अ बिजनेस वुमेन जिस प्रोडक्ट पे काम कर रही होती है, वो भी क्या बताता है हमें कि वुमेन के लिए एक लिमिटेड प्लेस है कि जैसे कि यहाँ पे डोली और अलका को जो है वो सिर्फ घर तक रखा गया है, उनको एक लिमिटेड प्लेस दे दी गई है कि अपनी मदर इन लॉ की जो है वो रिस्पेक्ट करो, खिदमत करो, अपने घर के काम करो, दक्षा की अपब्रिंगिंग, साथ ही साथ इनके जो दोनों हस्बैंड हैं जितिन और नितिन, इनके साथ इल ट्रीटमेंट करते हैं। हमें इस प्ले में क्या नज़र आता है? मेल डोमिनेंस नज़र आती है, फीमेल को जो है वो एक्सप्लॉइट किया जाता है, फीमेल को सर्टन characters दे दिए जाते हैं कि आपने इन्हीं characters में जो है वो रहना है। और हम इसको फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव से भी देखते हैं। Mahesh Dattani ने इस प्ले के अंदर क्या शो हमें करवाने की कोशिश की है? उन्होंने ये शो करवाने की कोशिश की है कि किस तरह से पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटी में जो फीमेल्स को है ट्रीट किया जाता है, मेल डोमिनेंस किस तरह से होती है, एक इंडियन सोसाइटी में किस तरह से फीमेल्स को सब ऑल्टर्न की तरह ट्रीट किया जाता है, किस तरह से उन्हें अदर समझा जाता है, इस उनको समझा जाता है पुअर ऑफ द पुअरेस्ट, वुमेंस को इतना इल ट्रीटमेंट दिया जाता है। हमने एक सबसे पहले क्वेश्चन किया था कि एक डोमेस्टिक ट्रेजेडी कैसे है ये प्ले, ये डोमेस्टिक ट्रेजेडी इस तरह से नज़र आती है। अब डोमेस्टिक या फिर ट्रेजेडी है कैसे ये प्ले जो है, जैसे कि सबसे पहले हमारे पास जो करेक्टर है डॉली और अलका, बा, इन सब के साथ उनके हस्बैंड का जो बिहेवियर था, जो इल ट्रीटमेंट था, वो सब क्या एक डोमेस्टिक ट्रेजेडी है कि एक मैरिड लाइफ, एक हैप्पी मैरिड लाइफ जो कि सिर्फ एक फैंटेसी रह गया था इस घर में, क्योंकि उनके हस्बैंड्स का जो बिहेवियर था, जो उनको मारते थे, उनको उनके राइट्स नहीं देते थे, तो ये एक डोमेस्टिक जो है वो ट्रेजेडी है सबसे पहले तो। सेकंड क्वेश्चन हमने डिस्कस किया था gender discrimination and the exploitation of women. Gender discrimination कहाँ आती है? जब दो ऑपोजिट जेंडर हों हमारे पास, मेल और फीमेल।
मेल्स को इंडिपेंडेंस दी जाती है, फ्रीडम दी जाती है, उन्हें डोमिनेंस, डोमिनेंट समझा जाता है सोसाइटी में फीमेल्स पे, और जो वुमेन है उनको सब्जुगेट किया जाता है, उनको ऑप्रेस किया जाता है on the basis of their gender, कि वो जस्ट फीमेल्स हैं, उनको सर्टन रोल्स दे दिए जाते हैं सोसाइटी में कि आपका role as a mother, as a daughter, as a wife, जो सर्टन एक उनको रोल्स दे दिए जाते हैं और उनको सोसाइटी में as a creative human being के तौर पर आने ही नहीं दिया जाता, उनको इंडिपेंडेंस नहीं दी जाती, फ्रीडम नहीं दी जाती। तो ये हो गया हमारे पास जेंडर डिस्क्रिमिनेशन। अब इस प्ले के अंदर themes हमें क्या-क्या मिलते हैं? ऑपरेशन का मिलता है, सब ऑल्टर्न के वुमेंस को एज अ अदर समझा जाता है, पुअर ऑफ द पुअरेस्ट समझा जाता है, जो कि गायत्री स्पीवक ने अपना कॉन्सेप्ट दिया था सब ऑल्टर्न का, कि पोस्ट कॉलोनियल सोसाइटी में किस तरह से जो वुमेन है उनको भी, वैसे ओवरऑल भी लोगों को समझा जाता है, लेकिन एज अ वुमन उनको जो है वो एज अ, उनका रोल जो है वो एज अ अदर उनको कहा जाता है, उनको एक लो क्लास समझा जाता है या फिर एक ऐसा समझा जाता है जैसे किसी कास्ट को कोई देखना पसंद ना करता हो। इस तरह से बिहेव किया जाता है वुमेंस के साथ, सब्जुगेट किया जाता है उनको। साथ ही साथ जेंडर डिस्क्रिमिनेशन का हमें थीम मिलता है, फेमिनिज्म का है, डोमेस्टिक वायलेंस हमें मिलती है इस पूरे प्ले में। सो आई होप कि आपको इस प्ले की स्टोरी, इस प्ले के मेजर themes और इसका जो कॉन्सेप्ट है वो समझ आ गया होगा, जो कि टोटली फेमिनिस्ट एक हम इसको प्ले कह सकते हैं। और इंडियन सोसाइटी में mahesh dattani ने रिवील किया है कि किस तरह से वुमेन के साथ बिहेव किया जाता है, किस तरह से एक हैप्पी मैरिज लाइफ के नाम पर उन्हें एक फैंटेसी दिखाई जाती है, बट आफ्टर उसके क्या होता है, मैरिज, जो मैरिड लाइफ है वो जस्ट एक डोमेस्टिक वायलेंस की तरह रह जाती है और जो वो हैप्पी मैरिड लाइफ की जो फैंटेसी है वो सिर्फ फैंटेसी ही रह जाती है। सो वीडियो को लाइक और शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। Thanks for watching my channel.